For HS first year and second year commerce tuition and BCom tuition, you can contact with me in this number 6001601899.
So welcome students to another new video. So students, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेके जो कि अपकमिंग assam university के एग्जाम्स आ रहे हैं। सो, क्या ये एग्जाम्स ऑफलाइन होंगे या फिर ऑनलाइन होने के चांसेस है? assam university के कैंपस में भी एग्जाम्स है एंड जो हमारे TDC, Cbcs and noncbcs के भी एग्जाम सामने आ रही है, जो ऑड सेम के एग्जाम से सामने आ रही है। सो, उसके बारे में डिस्कस करेंगे क्या ऑफलाइन ही एग्जाम होंगे या ऑनलाइन होने की भी पॉसिबिलिटी है। सो, एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन होने जा रही है। सो स्टूडेंट्स, आप लोग को क्या करना है, हर बार की तरह वीडियो में अंत तक बने रहना है। सो, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, कल हमारे एनएसयूआई के तरफ से भी एक आ, जो रिक्वेस्ट लेटर है, लेटर हमारे सीएम सर को दी गई है एंड हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर है उनको भी दी गई है regarding blended mode of examinations. तो उसमें क्लियरली स्टेट किए हुए थे कि जैसे कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं उसके ऊपर बेस करते हुए आ, जो अपकमिंग एग्जामिनेशन से एचएस के भी ऑलरेडी रूटीन जो है शेड्यूल दे दी गई है, मैट्रिक के पहले ही ऑलरेडी दे दी गई थी, जो कि 15 मार्च से दोनों ही एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं एंड अपकमिंग यूनिवर्सिटीज के भी एग्जाम्स आ रहे हैं। सो, उन्होंने इसमें स्टेट किए थे कि एग्जामिनेशंस को ऑफलाइन एंड ऑनलाइन दोनों ही मोड के ऑप्शन दिए जाए। बट क्या लगता है assam university के जो अपकमिंग एग्जाम्स आ रहे हैं उसमें ऑनलाइन के भी ऑप्शन दिए जा सकते हैं। सो, रिसेंटली हमने देखा है assam university में कोरोना के अटैक्स हुए हैं, जिस कारण assam university ने गाइडलाइंस भी लाई है और उसमें 26 जनवरी तक जितने भी एग्जाम्स सारे एग्जाम्स को उन्होंने पोस्टपोन कर दी है एंड आफ्टर 26 जनवरी वो लोग डिसाइड करेंगे एग्जामिनेशंस कब से दिए जाए एंड बहुत सारे एग्जाम्स को उन्होंने रिशेड्यूल भी किए हैं। सो, जैसे केसेस अभी लग रहे हैं तो अगर assam university में ऐसे केसेस होंगे सो assam university के कैंपस के जो एग्जाम्स है वो ऑनलाइन होने के एक चांसेस हो सकते हैं, ब्लेंडेड मोड दिए जा सकते हैं। अदरवाइज ज्यादा अगर assam university में केसेस दिखाई देते हैं सो इसमें एक चांसेस हो सकते हैं ऑनलाइन मोड्स के। और गवर्नमेंट के तरफ से भी जो अभी केसेस आ रहे हैं उस केसेस को इतने सीरियस तरीके से वो लोग नहीं देख रहे, क्योंकि अभी आ, उनके जो स्टेटमेंट्स है उनके स्टेटमेंट वाइज अभी ये केसेस आएंगे और इस बार के जो कोविड के थर्ड वेव के केसेस हो रहे इतना इफेक्टिव नहीं है, उनके आ, जो स्टेटमेंट से स्टेटमेंट से क्लियरली ये समझ में आ रहा है। सो एचएस एंड एचएस के जो एग्जाम है ये ऑफलाइन ही होंगे, कुछ प्रोटोकॉल्स दिए जाएंगे उसे मेंटेन करते हुए एग्जाम्स को कंडक्ट की जाएगी। And TDC and noncbcs के जो एग्जाम सामने आ रहे हैं सो उस समय तक जो कंडीशन से कंडीशन फेवरेबल हो जाएंगे। सो मुझे नहीं लग रहा है जो टीडीसी के Cbcs एंड noncbcs के एग्जाम है उस समय पे कोई ऑनलाइन ऑप्शन दे सकते हैं, क्योंकि एफिलिएटेड कॉलेज के एग्जाम से और उस समय पे बहुत सारे ऐसे कॉलेज से है जो रिमोट एरियाज में पढ़ते हैं, सो वहाँ पे ऑनलाइन एग्जाम होने से प्रॉब्लम फेस कर सकते स्टूडेंट्स। ये यूनिवर्सिटी पहले समय से ही ये एक्सक्यूज देती आ रही है, जिस कारण टीडीसी के जो एग्जाम्स होते हैं उसमें ज्यादातर ऑनलाइन मोड्स नहीं दिए जाते हैं। सो देखते हैं कब शेड्यूल दिए जाते हैं assam university के तरफ से। एंड टीडीसी के जो Cbcs के स्पेशल एग्जाम्स है सो मार्च महीने में होने के ज्यादातर चांसेस है। अभी से प्रिपरेशन लेना आप लोग स्टार्ट कर दिया और ऑफलाइन को, ठीक है, ऑफलाइन को फाइनल करते हुए आप प्रिपरेशन लीजिए, ऑनलाइन के चांसेस कम होंगे। अगर कोई भी चांसेस होंगे ऑनलाइन के तो एक नोटिस के थ्रू इन्फॉर्मेशन दे देंगे यूनिवर्सिटी, बट मुझे नहीं लग रहा है ऑनलाइन के चांसेस देंगे, ऑफलाइन के चांसेस ज्यादातर होंगे। सो आप ऑफलाइन समझ के आप अपना प्रिपरेशन अच्छे से अभी से करना स्टार्ट करिए, क्योंकि एग्जाम्स के लिए ज्यादा टाइम नहीं होंगे, क्योंकि अभी से जो केसेस स्टार्ट हो चुके हैं फरवरी एंड और मार्च मिडिल तक वो ठीक ठाक हो जाएंगे, ठीक है। इतना समय, लंबा समय नहीं जाएगा इस बार, क्योंकि इतना इफेक्टिव नहीं है, जिसका इतना लंबा समय इस बार नहीं जाएगा। सो आप लोग अभी से अपना प्रिपरेशन लीजिए। अगर मार्च के फर्स्ट वीक में एग्जाम ना भी हो, मिडिल से एग्जाम या एंडिंग से, मार्च के एंडिंग से आप लोग के एग्जाम स्टार्ट होने के ज्यादातर पॉसिबिलिटी है। सो, जब भी कोई अपडेट्स आएंगे मैं आप लोगों से ऐसे शेयर करता रहूंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख देना एंड नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल करके रख देना, ताकि हर अपडेट्स आपके पास फर्स्टली आ जाए assam university related. So students, ऐसे अपडेट्स के लिए मेरे साथ बने रहे, चैनल के साथ जुड़े रहे। So thank you students for joining me.